यहाँ पर हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट वाला, सबसे इंपॉर्टेंट वाला क्या लेकर आए हैं पता है? जीवन परिचय। क्या लेकर आए हैं? जीवन परिचय। मात्र आपको चार जीवन परिचय पढ़ना है, क्योंकि जो जीवन परिचय होता है ना, आपके बोर्ड में कितने नंबर का आता है आपको पता है? आपकी परीक्षा में दस नंबर का आता है। एक आता है कवि का, किसका आता है? कवि का। और एक किसका आता है पता है आपको? लेखक का आता है। किसका आता है? लेखक का आता है। तो ये लेखक और कवि दोनों मिलाकर कितने नंबर आपको दिलवाएँगे पता है? आपको कुल दस नंबर दिलवाने वाले हैं। कितने नंबर है? दस नंबर। तो आपके मन में आता है ना कि गुरुजी ये जो दस नंबर है, अगर ये हमारे पेपर में आएगा तो हम कैसे करेंगे आखिरकार? हम कैसे करेंगे? क्या हमें ये दस में दस पूरा नंबर मिलेगा? बिल्कुल। लेकिन कैसे मिलेगा? जब ये आप केवल केवल ये जो मैं आपको बता रहा हूं यहाँ पर, केवल केवल अगर आप ये चार जीवन परिचय तैयार कर लें, कितना? चार ये जीवन परिचय तैयार कर लिए, तो ये समझ लीजिए कि आपको पूरा नंबर मिलेगा। और ये सबसे महत्वपूर्ण वाले जीवन परिचय हैं, सबसे महत्वपूर्ण वाले जो आपके पेपर में आएंगे, ठीक है ना। लेकिन यार इसके पहले हम लोग जीवन परिचय यहाँ पर देखें किसका किसका पढ़ना है, आपको पढ़ने का तरीका कैसे लगाना है, क्या वो ट्रिक लगाना है। अगर ये आप जो पॉइंट मैंने लिखा है, अगर ये आप तैयार कर लिए तो जीवन परिचय किसी का भी रहेगा यार, आप लिख लोगे। पहले आपको पता तो होगा। अगर आपसे कोई ये बोल दे कि यहाँ पर यार झगड़ा हो गया था, तो आप घर पर जाकर उसको डिटेल से बता दोगे ना। अगर आपको नाम पता हो दो लोगों का, किसके किसके बीच हुआ था, तो आप तो डिटेल में बता ही देते हो विस्तार से। उसी प्रकार यदि आपको किसी भी किसी भी लेखक का या किसी भी कवि का जन्म याद है, जन्म स्थान याद है, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका जन्म स्थान रहेगा। यहाँ पर आपको क्या लिखना है? जन्म स्थान, ठीक है ना, जन्म स्थान, जन्म याद है आपको, जन्म स्थान है आपको याद, ठीक है ना। और उपाधि, भाषा कैसी थी, शैली, उनकी प्रमुख रचनाएं और उनकी मृत्यु कब हुई थी। और अगर आपको याद करना है तो माता, माता और पिता का नाम, इनके पिता का नाम, अगर ये आपको डिटेल में याद है, अगर ये आपको डिटेल में याद है तो आप किसी का भी जीवन परिचय आसानी से लिख सकते हैं। चलिए देखते हैं कि किसका किसका आपको जीवन परिचय तैयार करना है। ये यहाँ पर मैं चार जीवन परिचय बताऊंगा। सबसे आईएमपी वाला, सबसे आईएमपी वाला पहला जीवन परिचय किसका? डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल का। डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल का आपको जीवन परिचय तैयार करना है। लेकिन मैं इसमें ही शॉर्ट में कुछ बता दिया हूं। यहाँ पर देखिए शॉर्ट्स में मैं बता दिया हूं। और ये सबसे इंपॉर्टेंट वाला क्या है? जीवन परिचय है। सब इंपॉर्टेंट पॉइंट में मैंने यहाँ पर लिखा है कि डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल का जन्म कब हुआ था, इसी में देख लीजिए, सात अगस्त 1904 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? सात अगस्त 1904 ईस्वी में हुआ था। जन्म स्थान सर क्या था?
मेरठ। मेरठ कहाँ पर स्थित है? मेरठ कहाँ पर स्थित है? जो मेरठ स्थित है वो यूपी में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? यूपी में स्थित है। इनको उपाधि कौन सी मिली थी सर? पीएचडी। पीएचडी इन्होंने किया था और डी लिट की उपाधि प्राप्त की थी। इसका मतलब जैसे गुरुजी बीए बीएससी आप लोग जानते होंगे, बीए बीएससी लोग करते हैं ना, बस वैसी समझ लीजिए पीएचडी और डी लिट की उपाधि। इनकी भाषा कैसी थी सर? विषयानुकूलन। विषयानुकूलन मतलब कि अगर इंग्लिश है तो अंग्रेजी, संस्कृत है तो संस्कृत, हिंदी है तो हिंदी, मतलब ये विषय के अनुसार ही बात करते थे। और कैसी थी, थी सर? प्रौढ़ थी और परिमार्जित खड़ी बोली इनकी सर भाषा थी। इनकी शैली सर कैसी थी? विचारात्मक थी, यानी कि ये विचारात्मक शैली थी इनकी, और गवेषणात्मक और व्याख्यात्मक थी। इनकी प्रमुख रचना है जैसे सर पृथ्वी पुत्र है, ठीक है, इंपॉर्टेंट वाले हैं, भारत की एकता है और कल्प वृक्ष है, और कौन सी है? माता भूमि है, और क्या है? वागंध्यारा। ये आपका इंपॉर्टेंट है, ये आपका इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से आपके बोर्ड में ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनते हैं, तो ये आप तैयार रखिएगा। इनकी प्रमुख रचनाएँ, शैली, जन्म, जन्म स्थान, उपाधि, भाषा, शैली, प्रमुख रचनाएँ और इनकी मृत्यु। 27 जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। अगर ये आप तैयार कर लीजिए कर लिए तो ये समझ लीजिए कि आपका काम हो गया, ठीक है ना। चलिए दूसरा यहाँ सर इंपॉर्टेंट वाले कौन है? दूसरे हैं प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी। दूसरे कौन है? प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी। ये सबसे महत्वपूर्ण जीवन परिचय है। सब इंपॉर्टेंट पॉइंट में सर जन्म, इनका जन्म सन 1919 ईस्वी में हुआ था। कहाँ पर हुआ था सर? आंध्र प्रदेश में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? आंध्र प्रदेश में हुआ था। ये सर और थे, क्या थे ये सर जी? ये सर जी आंध्र प्रदेश विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के क्या रहे? अध्यक्ष रहे। जैसे आप देखते हैं ना कि कांग्रेस के अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी, तो इस प्रकार से होता है ना, या नरेंद्र मोदी, अमित शाह, जो भी रहते हैं अपने अपने अध्यक्ष होते हैं। या फिर आप अपने कॉलेज में भी देखे होंगे जब आप बड़े कॉलेज में पढ़ते हैं। इनकी प्रारंभिक शिक्षा तो ये संस्कृत और तेलुगु से इन्होंने अपनी पढ़ाई किया था। लेखन विधा सर कैसी थी? हिंदी थी, तेलुगु भाषा साहित्य इनकी लेखन विधा थी। इनकी प्रमुख रचना ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये क्या हो जाता है आपका? आईएमपी हो जाता है, आईएमपी। साहित्य और समाज सर, साहित्य और समाज, और क्या है? मेरे विचार, और क्या है? दक्षिण की भाषा, और क्या है इनकी? उनका साहित्य इत्यादि इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं। इनकी सर मृत्यु कब हुई थी? सन 1905 ईस्वी में, सॉरी सन 2005 ईस्वी में इनकी क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। तैयार कर लीजिएगा। तीसरे पे सबसे इंपॉर्टेंट वाले हैं यहाँ पे कौन है? डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। कौन है? डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं यहाँ पर। सबसे महत्वपूर्ण वाला जीवन परिचय है, देखिएगा। सबसे पहले जन्म, तो जन्म 1907 ईस्वी में इनका हुआ था।
कब हुआ था? सन 1907 ईस्वी में गुरुजी इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ था? दुबे का छपरा, जो कि बलिया ज़िले में है। कहाँ पर? दुबे का छपरा, जो कि बलिया। अब बलिया कहाँ पर है? यूपी में है। कहाँ पर है? यूपी में है। पिता का नाम अनमोल द्विवेदी था और माता का नाम ज्योतिषमती था। ये बहुत सारे महत्वपूर्ण पदों पर कार्यरत भी थे, यानी कि ये अध्यक्ष थे, प्रधान अध्यापक थे इत्यादि। इनकी प्रमुख रचना है सर जी, अशोक का फूल इंपॉर्टेंट है, कुटज इंपॉर्टेंट है, विचार प्रवाह इंपॉर्टेंट है, विचार और वितर्क जो इंपॉर्टेंट वही यहाँ पर मैंने ऐड किया है, कल्पलता, बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्र लेख इत्यादि इनकी सब प्रमुख रचनाएँ हैं। इनकी मृत्यु कब हुई थी? आठ मई सन उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में गुरु जी डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का क्या होगा? हो गया, मृत्यु हो गया। ठीक है, चलिए उसके बाद यहाँ पे लास्ट और चौथा, लास्ट और चौथा आईएमपी वाला जीवन परिचय है। ये किसका जीवन परिचय है? तो ये है अयोध्या सिंह उपाध्याय, बोले तो हरिऔध जी का। ठीक है ना। सबसे पहले सब इंपॉर्टेंट पॉइंट में यहाँ पर देखिएगा, सब इंपॉर्टेंट पॉइंट में यहाँ पर देखिएगा क्या है इनका जन्म। तो 15 अप्रैल सन अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। जन्म स्थान क्या था? निजामाबाद, आजमगढ़ में हुआ था। माता और पिता का नाम, पिता का नाम भोला सिंह उपाध्याय और सर माता का नाम रुकमणी देवी था। क्या था? रुकमणी देवी था। ये सब अगर पॉइंट याद है तो ये समझ लीजिए कि जीवन परिचय आप आसानी से लिख सकते हैं। उसके बाद सर इनकी भाषा कैसी थी? ब्रज भाषा थी और खड़ी बोली थी। ब्रज भाषा थी और क्या थी? खड़ी बोली थी। इनकी सर शैली प्रबंध एवं मुक्तक इनकी क्या थी? शैली थी। क्लियर है? उसके बाद इनकी प्रमुख रचनाएँ सर कौन कौन सी है? तो इनकी प्रमुख रचनाएँ की बात करें तो देख लीजिए, जैसे प्रिय प्रवास है और चोखे चौपदे है और चुभते चौपदे है और वैदेही वनवास इत्यादि इनकी गुरु जी क्या है? महत्वपूर्ण रचनाएँ हैं। और ये सब आपके आईएमपी वाले क्या है? आईएमपी वाले रचनाएँ हैं। ये चीज आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। इनकी मृत्यु कब हुई थी सर? 6 मार्च सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। किसकी? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी की हुई थी। तो यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया? यहाँ पर मैंने आपको बताया सबसे महत्वपूर्ण चार जीवन परिचय, जो कि सब इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैंने यहाँ पर बताया कि आप लोग कैसे इन इसको याद करेंगे। और ये आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा, इससे बाहर आने वाला नहीं है। अगर इस वीडियो को अगर आप देखकर इसे तैयार कर लेते हैं तो दस नंबर बिल्कुल आपका पक्का हो जाएगा, वो भी हिंदी में। और ऐसी वीडियो पाने के लिए यार चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।